तो हेलो एंड welcome again दोस्तों, लियो के डे थ्री की यानी कल तीसरे दिन की final official box office collection की final report आ चुकी है मेकर्स की तरफ से।
Welcome again Leo के यानी कल तीसरे दिन की final box office collection final report आ से और भाई साहब कल तबाही मचाई है
और भाई साहब कल बहुत ही अच्छी तबाही मचाई है इस मूवी ने। हालांकि सैटरडे में इतनी उम्मीद नहीं जताई जा रही थी कल को कि ये मूवी इतना अच्छा कलेक्शन करेगी या नहीं करेगी।
बताई जा रही थी कल ये मूवी
बहुत कम करके आंकड़ा दिखाया जा रहा था, बट जितना भी अर्ली एस्टिमेट्स लिया गया था लोगों के द्वारा उससे अच्छा ही जंप मारा है और ज़बरदस्त जंप मारा है।
कि बहुत दिखाया जा रहा भी मारा है और ज़बरदस्त जंप मारा है।
पर ऐसा नहीं है कि डे वन पर जो ओपनिंग करी थी उसको भी मैचअप कर गया, बिल्कुल नहीं, उससे आधा ही रेस्पॉन्स देखने को मिला, लेकिन फिर भी ज़बरदस्त कमाई करी है।
पर ऐसा नहीं है ओपनिंग करी थी उसको भी मैचअप कर गया, आधा ही
तो तमिल से कल आया है बत्तीस करोड़ नब्बे लाख रुपए के आसपास और तेलुगु से आया है चार करोड़ चालीस लाख के आसपास, कन्नड़ा से पंद्रह लाख और हिंदी से आया था कल दो करोड़ पैंतीस लाख रुपए के आसपास।
ज़बरदस्त। से कल आया है हिंदी से आया था कल दो करोड़ पैंतीस लाख रुपए के आसपास।
तो total net Indian collection Tamil, Telugu, Kannada और हिंदी को मिलाकर, इन चारों लैंग्वेज को मिलाकर मूवी का टोटल नेट इंडियन कलेक्शन कल एंड ऑफ the day तक कितना हो गया था?
हिंदी को मिलाकर कितना हो गया था?
उनचालीस करोड़ अस्सी लाख रुपए के आसपास।
चालीस करोड़ अस्सी लाख रुपए के आसपास।
Gross collection, gross Indian collection कितना बना था ये?
gross collection gross कितना बना था?
सैंतालीस करोड़।
सैतालीस करोड़।
ओवरसीज से कितना आया कल? तो ओवरसीज से फिर भी रेस्पॉन्स कॉन्स्टेंटली देखने को मिल रहा है।
ओवरसीज से कितना आया कल? तो से फिर भी देखने को मिल रहा है।
फर्स्ट डे ओवरसीज से सड़सठ करोड़ आया था, वो ह्यूज इनकम थी और हिस्टोरिकल इनकम थी।
फ़र्स्ट डे ओवरसीज आया था, वो हिस्टोरिकल इनकम।
उसके बाद आंकड़ा उसका आधा फिफ्टी परसेंट जा चुका है ओवरसीज से।
उसके जा चुका है ओवरसीज।
और साउथ की मूवी में फिर कह रहा हूँ अक्सर ऐसा होता है, हिंदी मूवी में तो फिर भी सेकेंड डे या थर्ड डे या फिर फोर्थ डे में इनकम जंप कर जाती है, लेकिन बात साउथ बेल्ट की होती है और ख़ासकर तमिल मूवी, तमिल इंडस्ट्री की लियो मूवी पहली मूवी है जिसने इतने बड़े रिकॉर्ड को हासिल किया है।
ऐसा होता है मूवी में डे या फोर्थ कर जाती है। बात साउथ की है और तमिल की
भाई साहब ओवरसीज से ट्रिपल आर के रिकॉर्ड को खदेड़ दिया, जो पैन इंडिया की सबसे बड़ी मूवी कही जा रही थी।
हासिल किया है। ओवरसीज पैन इंडिया
और लियो ने जबकि हिंदी को भी इसने कवर अप नहीं किया है, ओवरसीज से सड़सठ करोड़ तीस लाख के आसपास इसने कमाई करी थी पहले दिन में, और सेकेंड डे भी अच्छी खासी कमाई करी, थर्ड डे में भी ह्यूज कलेक्शन आया था।
और लियो हिंदी नहीं ओवरसीज करोड़
तो थर्ड डे में ओवरसीज से तीस करोड़ आया और पूरी दुनिया से ये मूवी कल world wide box office collection कर रही थी सतहत्तर करोड़ के आसपास।
तीस करोड़ आया से ये world कलेक्शन कर करोड़ के आसपास।
तो अब पहले तीन ही दिनों में तमिल से कितना हो गया है?
तो कितना तमिल लैंग्वेज से दस करोड़ हो गया, तेलुगु से कितना हो गया आसपास, कन्नड़ा
तमिल लैंग्वेज से एक सौ दस करोड़ हो गया है। तेलुगु से कितना हो गया? इक्कीस करोड़ के आसपास कलेक्शन हो गया। कन्नड़ा लैंग्वेज से चालीस लाख आ गया है। तो पहले तीन दिन में हिंदी से आया है छह करोड़ पिचहत्तर लाख के आसपास और टोटल नेट इंडियन कलेक्शन पहले तीन दिन का अगर आपको बताएं चारों लैंग्वेज को मिलाकर, तमिल, तेलुगु, हिंदी और कन्नड़ा लैंग्वेज को मिलाकर ये मूवी एक सौ चालीस करोड़ नेट इंडियन कलेक्शन कर चुकी है।
से आया है छः इनका तेलुगु कन्नड़ा लैंग्वेज नेट इंडियन कलेक्शन कर चुकी है।
ग्रॉस इंडियन कलेक्शन वही पहले तीन दिन का हो चुका एक सौ चौंसठ करोड़ का और ओवरसीज से हो चुका है पहले तीन दिन का एक सौ पच्चीस करोड़ का।
पहले तीन करोड़ का पहले तीन
टोटल कलेक्शन हो जाता है कल एंड ऑफ the day तक पहले तीन दिन का पूरी दुनिया से दो सौ नब्बे करोड़।
एंड ऑफ the day तक पहले पूरी दुनिया से
भाई साहब तीसरे दिन में तीन सौ करोड़ टच करने से ये मूवी दस करोड़ के आंकड़े से रह गई, वरना पहले दो दिन में 200 करोड़ कंप्लीट किया और फर्स्ट डे तो इसने 100 करोड़ कंप्लीट करे ही थे।
तीसरे दिन में तीन सौ करने से ये मूवी आंकड़े से पहले तो में दो सौ फ़र्स्ट
लेकिन फिर भी कल के दिन बहुत अच्छा रेस्पॉन्स देखने को मिला।
लेकिन कल के दिन बहुत अच्छा देख आज
आज संडे है, संडे को और अच्छा जंप कर रही है मूवी और संडे को अच्छी खासी कमाई करते नजर आ रही है।
कर रही है मूवी और नज़र
होता यह है कि या तो मूवी सैटरडे को अच्छी कमाई करती है या तो संडे को अच्छी कमाई करती है, लेकिन कल सैटरडे में कॉन्स्टेंटली ग्रोथ देखने को मिली।
कमाई करती है या को अच्छी कमाई करती है। सैटरडे में
जैसी ग्रोथ हमें फ्राइडे में देखने को मिली थी वैसी ही ग्रोथ हमें कल सैटरडे में देखने को मिली है, इतना कोई फ़र्क देखने को नहीं मिला।
फ्राइडे में देखने को मिली वैसे ही देखने देखने हालांकि वर्किंग डे होता है और सैटरडे एक हॉलीडे बहुत सी जगह यूज़ करते हैं इसको।
हालांकि फ्राइडे वर्किंग डे होता है और सैटरडे एक हॉलीडे के रूप में बहुत सी जगह यूज करते हैं इसको, बट आज संडे है, संडे फुल डे क्राउड चला है, हाउसफुल शो चले हैं, लियो की तरफ से लगातार बैनर्स पे बैनर्स लगाए जा रहे हैं।
आज क्राउड चला है, हाउसफुल शो
कुछ एक जगह ट्विटर्स में मैं देख रहा था, लेकिन दूसरी तरफ यार ये हेट फैलाने वाले I don't know कौन है, अभी भी लियो डिसास्टर करके ये ट्रेंड करे जा रहे हैं, जबकि इन्हें मालूम नहीं है इस मूवी ने तीन ही दिन में अपना बजट रिकवर ईजिली कर लिया है और आज संडे है, संडे को ये प्रॉफिट कमा जाएगी।
लगाए जा रहे हैं। तो मैं देख रहा तरफ फैलाने वाले I don't know मालूम नहीं है। तीन ही इजीली कर और आज संडे प्रॉफिट कमा जाएगी।
तो ज़बरदस्त तरीके से कोई छोटा मोटा ट्रेंड नहीं चल रहा है, दस बीस हज़ार का ट्रेंड नहीं चल रहा है, लाखों में ट्रेंडिंग चल रही है।
ज़बरदस्त छोटा मोटा नहीं चल रहा है।
लियो डिसास्टर करके, लियो का फेक कलेक्शन है, लियो मतलब जितनी जो हद तक ट्रोल कर सकते हैं, जैसी बुराई ये कर सकते हैं, उस पूरी हद तक ये मूवी की बुराई कर रहे हैं।
कलेक्शन जो मतलब जो बुराई ये कर सकते हैं
लेकिन देखा जाए तो मूवी ईजिली अच्छा खासा कलेक्शन कर रही है और ब्लॉकबस्टर के लिस्ट में मैं कह रहा हूँ ये बहुत ही ज़बरदस्त प्लेस सेट कर चुकी है, जिसने ओपनिंग इतनी सॉलिड करी 148 करोड़।
बुराई कर रहे हैं। लेकिन देखा जाए मूवी इजीली अच्छा खासा कर रही है और मैं कह रहा हूँ बहुत ही ज़बरदस्त कर चुकी है।
बाय गॉड 2023 में कोई भी मूवी नहीं है जिसने 148 करोड़ सिर्फ फर्स्ट डे में इनकम करी है।
करोड़ अड़तालीस करोड़ फ़र्स्ट
तो आपकी क्या राय है, क्या ये मूवी लाइफ टाइम कलेक्शन कितना कर जाएगी?
क्या ये
ये मूवी साढ़े छः सौ या सात सौ करोड़ या फिर हज़ार करोड़, जो भी आपकी राय है नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बता के जाना। मिलते हैं अगली वीडियो में, जय हिंद।
मिलते हैं वीडियो में।